आरोग्या कभी बिमारी कितना ही मद्यंबर का सुखी परिवार क्यों नहों अच्छी खासी आई रखने वाला व्यक्ति क्यों नहों गरीब क्यों नहों एक बार घर में बिमारी आ जाएं तो व्यक्ति नहीं पूरा परिवार बिमार हो जाता हैं कभी पीधी दरपीधी बिमार आरोग्य के चक्र में फस जाता है देश के गरीब से गरीब ग्यक्ति को सामान ये जन को आरोग्य की सुविधा मिले इसलिए गंबीर बिमारियों के लिए और बड़ी अस्पतालों में सामान ये मानवी को भी आरोग्य की सुविधा मिले मुप्तमे मिले और इसलिए भारत सरकार ने प्रधान मंत्री जन आरोग्य अभियान प्रारम करने का तैक किया है ये प्रधान मंत्री जन आरोग्य अभियान के तहट आईश्मान भारत योजना के तहट इस देश के दस करोर परिवार यह प्रारंबिक है आने वाले दिनों में निम्ड मद्यमबर, उसको भी इसका लाब मिलने वाला है और इसलिए दस करोर परिवारों को याने करीब पचास करोर नागरी हर परिवार को पांच लाख रुपिया सालाना ये हेल्थ एशोन देरे की योजना है जे हम इस देश को देने वाले है और आज 15 अगस से इसके लिए जो टेकनोलोजी के टूल बने है क्योंकि ये टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ता है ट्रांसपरंसी पर बल हो किसी सामान ये व्यत्ती को ये अवसर पाने में दिक्कत ना हो कोई रुकावट ना हो इसमें टॉक्नोलोजी इंटर्वेंशन बहुत महत्वपूर है आज 15 अगस से आने वाले 4, 5, 6 सब्ता देश के अलग-अलग कौने में इस टेक्नोलोजी का टेस्टिंग शुरू हो रहा है और फुल्प्रूप बनाने की दिशा में ये प्रयास चल रहा है और फिर ये योजना को आगे बढ़ाने के लिए 25 सितंबर पंडित दिन दयाल उपध्याय की जन्वजेंती पर पूरे देश में ये प्रधान मंत्री जन्द आरोग ये अभ्यान लाँच कर दिया जाएगा और उसका परणाम ये होने वाला है कि देश के गरीब व्यप्ति में अब बिमारी के संकट से जूजना नहीं पड़ेगा उसको साहुकार से पैसा ब्याच से नहीं लेना पड़ेगा उसका परिवार तबाल नहीं हो जाएगा और देश में भी मद्दमर्गी परिवारों के लिए नव जवानों के लिए आशेतर में नही अवसर पूलेंगे टायर 2, टायर 3 सिटी में नए अस्पताल बने के, बहुत बड़ी मात्रा में मेडिकल स्टाप लगेगा, बहुत बड़े रोजगार के लिए उससर पड़ा होंगे, भाईयों भेलो, कोई गरीब, गरीबी में जीना नहीं चाहता है कोई गरीब गरीबी में मरना नहीं चाहता कोई गरीब अपने बच्चों को विरासत में गरीबी दे करके जाना नहीं चाहता वो छटपटा रहा होता है जिंदगी बर गरीबी से बाहर निकालने के लिए और इस संकर से भानाने के लिए गरीब को ससक्त बनाना यही उपचार है यही उपअए है हमने पिछले चार साल में गरीब को ससक्त बनाने की दिशा में बल दिया है हमारा प्रयास रहा है गरीब ससक्त हो और अभी अभी एक अंतराश्य संस्ता ने एक बहुत अच्छी रिपोर्ट निकाली है उन्होंने कहा है कि पिछले दो वर्ष में पिछले दो वर्ष में भारत में पांच करोड़ गरीब गरीबी की रेखा से बहार आए भाई यो भेड़ो जब गरीब के ससक्ति करण का काम करते हैं और जब मैं अईश्वान भारत की बात कर रहा है दस करोर परिवार यहने क्या पचास करोर जनसंग यहने क्या बहुत कम लोगों कंदाज होगा कितनी बड़ी योजना है अगर मै अमेरिका कैनेडा और मेक्सिको इसकी जनसंख्या मिला लूँ तो करीब करीब इतने लाभार थी यह आईश्मान भारत योजना में